Hello Friends, Welcome to my YouTube channel So Friends, आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ Types of Triggering इससे पहले वाली वीडियो में मैंने और भी Triggering बता दी हैं जिससे हमारा SCR Trigger होता है और भी मैथर बता दी है तो अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लिजे लिंक दिस्क्रिप्शन में है तो चलिए Friends, स्टार्ट करते हैं Gate Triggering के कितने टाइप्स होते हैं तो फर्स्ट है हमारा DC Gate Triggering और सेकेंड है Pulse Gate Triggering थर्ड है AC Gate Triggering इसके भी दो टाइप्स होते हैं Registrant Triggering, Registrants Capistrate Triggering तो मैं इन सब के working बताने वाली हूँ Diagram से आपको अच्छे से समझ जाजाएगी तो चलिए Friends, स्टार्ट करते हैं नम्मर वाद नाता है हमारा Gate Triggering तो चलिए हम उसका पहले Diagram देख लेते हैं क्योंकि Diagram से हमारी theory अच्छे से तयार हो जाती है तो हमारा Diagram देखिए यह हमारा Diagram है इसका DC Gate Triggering का तो मैं उसका आपको थेख भी दिखा दूँगे आपको अच्छे से पहले आप इससे Diagram से समझ लेजिए तो इसमें हमारा यह SCR लगा है तो SCR लगा है तो इसमें SCR में क्या होता है एक Gate होता है एनोड होता है कैथोड होता है यह 3 होते हैं तो कितने होते हैं 3 Terminal तो यह SCR है इसमें लगा है यह Resistance इसमें यह हमारा DC Source लगा है यह Variable Resistance तो इसका क्या है Process यह जो Process होता है यह DC Gate Triggering Gate तता कैथोड के बीच में जो Polarity होती है वो Voltage अप्लाई किये जाते है जिससे क्या होता है Current का मान जो होता है मतलब जो हमें परियाप्त मतलब जितना हमें चाहिए होता है उतना मिल जाता है और Device उसकी वज़े से हमारी Connect हो जाती है अब Device हमारी Connect हो जाएगी तो हमें इसके लिए कुछ मतलब कि इसके कुछ Advantage होंगे कुछ Disadvantage होंगे तो Advantage यह है हमारा कि इसमें जो Power और यह जो होता है Control Circuit Power और Control Circuit होता है इसमें एक DC Source लगा है इसका यूज़ किया जाता है तो इसकी वज़े से क्या होता है हमारा इसमें DC हमेशा Connect रहती है तो DC हमेशा यह Connect रहीगी इसमें उसकी वज़े से हमारे Losses जादा होते हैं तो यह है हमारी छोटी सी Working तो चलिए हम इसकी Theory देख लेते हैं तो Theory क्या है अब यही हम Theory में लिख देते हैं क्योंकि जो हमारा Diagram से Diagram से अच्छे से समझ आता है और हमारी Theory भी है तो देखते हैं इस Process में Gate तथा Cathode के बीच Proper Polarity के Voltage Apply किये जाते हैं जिससे Current का मान परियाप्त होता है Device Conduct कर जाती है इसमें Resistance R का यूज़ किया जाता है मैंने आपको बताया Resistance R यूज़ था Gate Current को सीमित बनाए रखने के लिए किया जाता है यह जो Resistance है इसमें Gate पे जो Current होती है इसमें अच्छे से Flow हो सके मतलब सीमित सीमित मतलब कंट्रोल में रख सके इसलिए हम इसका यूज़ करते है इस Circuit का मुख्य दोश यह है कि इसमें Power तथा Control Circuit के लिए एक ही DC Source का यूज़ किया जाता है अब यह जो Power होती है और जो Control Circuit होता है उसके लिए हम एक ही DC Source का यूज़ करते है उसके बैज़ से हमारा Power Loss चादा हो जाता है और इसमें DC Voltage हमेशा Connect रहता है जिससे अधिक Power Loss होता है तो हमारा यह तो थी इसकी Working और यह था इसका Diagram अगर आप वो Diagram से समझ में आ गया होगा इससे अब देखते है Next तो Next देखते हैं Pulse Gate Triggering तो Pulse Gate Triggering हमारी यह है इसकी यह है Working तो हम पहले इसका Diagram देख लेते हैं Diagram क्या है हमारा इसका तो देखिए Diagram में हमारे यह Pulse Gate Triggering का इसमें क्या होता है एक UJT लगा होता है यह हमारे UJT का सिंबल होता है इसमें यह दो resistance होते है और यह UJT के तीन टर्मिनल होते है तो इन्हें बोलते हैं B1 and B2 यह हो गया B1, B2 यह होता है gate यह है resistance यह Capistence है यह इस तरीके से यह time up हुआ है down, up, down, up, down इस तरीके से हुआ है कितनी cycles में T, 2T, 3T तीन cycles में पूड़ा हुआ है तो यह हमारे यह simple सी एक curve है इसे हम आसानी से हम repeat कर सकते हैं revise कर सकते हैं तो ज़्यादा tough नहीं है इसकी अब इसके हम देखते हैं working तो working क्या होती है हमारे इसमें यह जो pulse है इसके gate पर pulse apply की जाती है यह जो pulse होती है इसमें जब हम pulse apply करेंगे उससे हमारे device होती है trigger हो जाती है और इसका सबसे बड़ा advantage पता क्या होता है इसमें continuousness signal होता है क्योंकि जब हम pulse देंगे इसमें DC source तो लगा नहीं है DC source नहीं लगा है तो इसमें हमें continuousness नहीं जो signal होता है वो उसकी आविशक्ता नहीं पड़ती है उसका मतलब की हमें इतनी जरुद नहीं होती है जिससे कि हम DC source लगा है और हम pulse देंगे तो pulse में क्या होता है दे दी हमने फिर उसके बाद हम रुख सकते हैं फिर pulse दे दी इसलिए हमारा इस तरीके से curve बना है हम pulse दे देते हैं फिर थोड़ा stop हो जाते हैं फिर pulse दे देते हैं फिर stop हो जाते हैं तो इसी वज़े से हमारा इस तरीके से curve बना है अब यह जो होता है power और तो इसमें power losses भी कम होगा, क्योंकि जब DC supply नहीं होगी, तो power losses कम होगा, और power losses कम होगा, तो यह जो voltage होते हैं, यह in voltage में electrical isolation बना रहता है, electrical isolation बना रहता है, यह तो तही हमारी छोटी सी working, इस diagram से, तो चलिए friends, अब देखते हैं, working इस की main, यह है, इस प्रक्रिया में gate के अंदर pulse voltage apply किये जाते हैं, जिससे device trigger होती है, इस method का सबसे बड़ा advantage यह है कि इसमें continuously signal apply करने की आविश्यक्ता नहीं होती, अता है, अता है gate पर power losses कम होता है, जिससे device हमारी device की supply तथा getting voltage में electric isolation बना रहता है, यह होगी शोटी, next is AC gate triggering, तो AC gate triggering, SCR को trigger करने के लिए, AC source का use सबसे अधिक किया जाता है, AC triggering करने के लिए, दो प्रकार की circuit का use किया जाता है, पहला है resistance triggering, second है resistance capstone triggering, तो यह जो resistance triggering है, इसका यह working है, यह working है, और diagram हमने बना रखा है, तो पहले हम diagram देख लेते हैं, diagram कैसा है, यह है हमारा इसका diagram, resistance triggering का, इसमें SCR लगा होता है, यह है diode, तो diode लगा होता है, यह resistance, रजिस्टर है, यह variable resistance, यह DC source, यह इसके, A and B, यह anode cathode, and यह हो गया gate, तो यह register का हम use करते हैं, gate current को, यह जो gate है, इसमें current limit से हो, limit से cross हो, तो जिससे limit से cross होगी, तो हमारा यह device trigger हो जाएगा, अब यह जो है, diode, diode क्या करता है, यह junction को damage होने से रोकता है, अब junction damage हो जाएगा, तो हमारा SCR trigger कैसे होगा, जाधा time तक चलेगा नहीं, इसके विए से हम इसके diode का use करते हैं, अब आता है हमारा इसका working, तो working देख लेते हैं, तो working है, resistance triggering में एक variable resistance का use किया जाता है, current को control करने के लिए किया जाता है, जब gate current का magnitude परियाप्त हो जाता है, तो device trigger हो जाती है, device D, blocking diode, वो जो diode था, वो blocking diode है, जिसका कारे gate, cathode को junction को damage होने से रोकता है, अब ये जो diode था, ये junction को damage होने से रोकता है, तो था gate के उपर positive pulse प्रदान की जाती है, अब gate के उपर हम positive pulse प्रदान करेंगे, इस circuit का maximum firing angle 90 होता है, अब ये तो था diagram, अब आता है next resistance, capacitance triggering, तो resistance, capacitance triggering का diagram देख लीजिए, diagram है हमारा ये, इसमें SCR लगा है, एक diode लगा है, ये D1 diode and ये D2 diode, ये capacitance, ये variable resistance and ये register, ये DC source लगा है, तो इसमें क्या होता है, ये जो SCR होता है, ये इसका firing angle का जो मान होता है, 90 से अधिक रखना हो, तो हम इसे, ये resistance, हम इसे बोलता है RC triggering, हम इस RC triggering का use करते हैं, और ये जो RC triggering होता है, इसमें capacitance और ये resistance, ये जो इसकी maximum value तक चार्ज होता है, ये maximum value तक चार्ज होगा, इसमें क्या होता है, gate current, ये जो gate है, इस पे जो current परियाप हो जाती है, तो device हमारी trigger हो जाती है, अब ये trigger हो जाएगी, तो हमारा ये ये पूरा process है, ट्रिगर करा रहे हैं, अब ये D1 और D2 का use कहा होता है, तो D1 का use हमारा होता है, ये जो किया जाता है, तो चलिए हम इसकी working देख लेते हैं, तो working है हमारी ये, यदि firing angle का मान 90 से अधिक रखना हो, तो RC triggering का use किया जाता है, figure में RC triggering का circuit दिखाया गया है, positive half cycle में capacitor C, resistance R के द्वारा maximum value तक, maximum value तक charge होता है, इसके charge rate को variable resistance के द्वारा control किया जाता है, इसके पस्चात gate current परियाप्त हो जाने पर device trigger हो जाती है, इसमें diode D1 का use gate cathode junction reverse breakdown से बचाने के लिए किया जाता है, जबकि diode D2 का use capacitor को negative half cycle में charge करने के लिए किया जाता है, तो friends ये तो थी हमारी triggering, अब हम next video में बताएंगे commutation, तो commutation क्या होता है, जो SCR को हम off करने की भी थिया, तो ये तो थी हमारी on करने की भी थिया, trigger करने की, अब बताएंगे हम off करने की भी थिया, तो हम उसे next video में बताएंगे, तो friends ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कर लें, तो thank you for watching my video